दोस्तों, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं आपकी rose flower plant की लीफ ऐसे बर्न होते जा रहा है, ऐसे ख़राब होते जा रहा है। ये देखिए ऐसा हो गया। बहुत कमेंट्स आते हैं और बहुत ज़्यादा मैसेज भी मेरे पास आते हैं कि सर मेरे rose flower plant की लीफ ऐसे होते जा रहा है और इसके बाद ड्राई होता है, येलो होता है, ड्राई होता है और झड़ जाते हैं, तो मैं क्या करूं, हमको क्या करना है, कैसे हम हमारे rose flower plant को प्रोटेक्ट करें, कैसे हम हमारे rose flower plant को बचाएं और इसका जो रीज़न है, रीज़न क्यों क्या है और रेमेडीज़ क्या है, आज इसके ऊपर वीडियो है। आप लोग काइंडली आखिरी तक देखिएगा, तभी जाके आप लोगों को पूरा बात समझ में आ पाएगा। और फ्लावर प्लांट में तो देखिए लीफ ऐसा बर्न हो चुके हैं और झड़ते जा रहा है, येलो हो गए और इसके बाद भी इसका जो ग्रोथ है, देखिए थंबनेल के ऊपर आप लोगों ने देखा है, इसका जो ग्रोथ है, ग्रोथ भी देखा है और इसका लीफ बर्न होते जा रहा है, झड़ते जा रहा है, सब चीज़ देखा है। तो रीज़न क्या है, सब चीज़ आप लोगों को मैं शेयर करूंगा। अभी देखिए धीरे धीरे करके टेम्परेचर हाई होते जा रहा है, कहीं 38, कहीं 40, कहीं 41 और कहीं 34 टू 35 डिग्री भी है। कहीं कहीं क्या होता है, आज क्लाउडी है, नेक्स्ट डे बारिश हुआ है, एक दिन बाद फिर से सनलाइट तेज हो गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी है। ये जो वेदर चेंजिंग है, वेदर चेंजिंग के कारण ये सब चीज़ होता है। और वेदर चेंजिंग हमारे rose flower plant बिल्कुल भी शूट नहीं कर पाते, बर्दाश्त नहीं कर पाते। उस टाइम क्या होता है, हमारे लीफ, ये देखिए जो ओल्ड लीफ है, खास करके पुराने पत्ते हैं, पुराने पत्ते के ऊपर जिस टाइम, इट मीन्स पुराने पत्ते में जिस टाइम पानी की कमी होती है, सबसे पहले पानी की कमी तो कहाँ पर होता है, दोपहर के टाइम होता है, रूट जोन में होता है, सॉइल कुछ ड्राई होता है, रूट से पानी नहीं ले पाते, पत्ते तक पहुंचा नहीं पाते। उस टाइम क्या करते हैं, हमारे फ्लावर प्लांट पत्ते से पानी लेना स्टार्ट करते हैं। वो भी पुराने पुराने जो पत्ते हैं, बड़े बड़े ओल्ड पत्ते हैं, उसमें से पानी लेना स्टार्ट करते हैं। जैसे ही पानी लेना स्टार्ट करते हैं, मीन्स ये पत्ते के ऊपर अभी और मॉइस्चर बचा नहीं है, पत्ते के अंदर जो पानी है वो पानी ले लेंगे तो ये जाएगा ड्राई हो जाएगा, इसका टिप्स ड्राई होना चालू होगा। पत्ते की आप देखेंगे पत्ते के टिप्स से चालू होता है बर्न होना, तो ये ड्राई होना चालू होता है और इसके बाद धीरे धीरे करके ऐसे करके येलो होता है। देखिए ऊपर की ओर जाते हैं येलो होता है, पूरा येलो होंगे और इसके बाद ये पत्ते झड़ जाएंगे। ये सिर्फ वेदर चेंजिंग के कारण है, हाई टेम्परेचर के कारण है और पानी की कमी के कारण है।
आप अगर तीन से लेके चार बार पाँच बार करके आपके फ्लावर प्लांट को सवारिंग कर सकते हो, पत्ते को गीली रख सकते हो, पत्ते के ऊपर मॉइस्चर बरकरार रख सकते हैं, तब आपकी फ्लावर प्लांट में ये सब चीज़ देखने को नहीं आता है। लेकिन इतना टाइम कहाँ पर है, इतनी टाइम ना होने के कारण हमारे rose flower plant के ऊपर ऐसा रिजल्ट मिलते हैं। लेकिन डोंट वरी, ये कोई भी बीमारी नहीं है, ये कोई फंगस नहीं है। आप गलती से भी ज़्यादा से ज़्यादा फंजीसाइड स्प्रे ना करें, क्योंकि rose flower plant बहुत ज़्यादा रिपीटेड फंजीसाइड पसंद नहीं करते, इसलिए आप बहुत ज़्यादा बारी बारी से फंजीसाइड की स्प्रे ना करें, रूट जोन में भी आप ना दीजिए, ध्यान रखिएगा। कुछ लीफ ऐसे भी होंगे, देखिए पेल येलो कलर का, इट मीन्स क्या है, समर के टाइम में हम पानी थोड़ा सा ज़्यादा दे देते हैं हमारे रूट जोन में, पॉट में ज़्यादा पानी देते हैं, ज़्यादा पानी देने से हमारी फ्लावर प्लांट थोड़ा सा एल्कलाइन महसूस करते हैं। एल्कलाइन इट मीन्स हमारे जो मीडिया है, मीडिया एल्कलाइन की ओर जाते हैं, Acidic नहीं रहते। उस टाइम हमारे फ्लावर प्लांट की पत्ते ऐसे होने लगते हैं। तो इस टाइम आप क्या करेंगे, Acidic water आप हफ्ते में एक बार ज़रूर दीजिए। मैंने भी Acidic water दिए हैं और देखिए न्यू न्यू जो पत्ते हैं, न्यू न्यू जो ग्रोथ है, देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंजिंग है, अच्छे आ रहा है। इट मीन्स पहले एल्कलाइन हुआ था और इसके बाद धीरे धीरे Acidic होना स्टार्ट हुआ है। तो हम दो चार बार ऐसे Acidic water दे देंगे तो हमारे फ्लावर प्लांट के पत्ते बिल्कुल सही हो जाएगा, ऐसे टाइप के हो जाएंगे, अच्छे हो जाएंगे। तो Acidic water आपको हफ्ते में एक बार देना है। आप Acidic water कैसे तैयार करेंगे, ऊपर आई बटन में एक लिंक मैंने दे दिया, आप देख लीजिए उस वीडियो। इसके बाद Acidic water तैयार करें और आप आपकी garden में, यानी कि आप आपकी rose flower plant की पॉट में अप्लाई करें। fertilizer भी शेयर करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो पत्ते झड़ रहा है, देखिए आपके पास एक से दस प्लांट है, तो ये पत्ते को आप अलग कर दीजिए, ये पत्ते अलग कर दीजिए, आपको अच्छा लगेगा, और नहीं तो देखने में अच्छा नहीं लगता। लेकिन मेरे पास प्लांट बहुत है, हंड्रेड प्लस है, तो मैं एक एक करके एक एक प्लांट की पत्ते अलग नहीं कर सकते, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। मैं दो से तीन घंटा अर्ली मॉर्निंग सिर्फ काम करते हैं, फिर पूरे दिन मैं कोई भी काम नहीं कर सकता हूँ, तो मैं ये काम नहीं कर सकते। तो हमारे क्या होता है, पत्ते धीरे धीरे करके झड़ जाते हैं, ये नो प्रॉब्लम, ये पत्ते धीरे धीरे करके झड़ जाएंगे, अपना आप झड़ेगा और हमारे फ्लावर प्लांट फिर से देखने में अच्छे होंगे। और ये जो कुछ लीफ है देखिए, ये आंधी चलने के कारण पत्ते से पत्ते ऐसे टकरा गए और उसके कारण ये सब चीज़ हुआ है। नो प्रॉब्लम, इस टाइम आंधी चलते हैं तो आपकी लीफ कुछ ख़राब हो सकते हैं, इसमें भी आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है।
जो कंटिन्यू मैं आप लोगों को केयर की वीडियो देते रहता हूँ, उसको सिर्फ आपको फॉलो करना है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। मैं इसके बाद भी तीन बार पानी की शवारिंग करता हूँ, एक बार सुबह, एक बार दोपहर और एक बार शाम के टाइम। इससे ज़्यादा नहीं कर पाता हूँ। आगे चल के मैंने सोचा है कुछ सेटअप लगाएंगे ताकि कम से कम पाँच बार मैं सवारिंग कर पाऊँ और मेरे फ्लावर प्लांट अच्छा हो। फिर जिस टाइम मैं सेटअप लगाऊंगा उस टाइम आप लोगों को मैं ज़रूर शेयर करूंगा कैसे सेटअप लगाया, कैसे क्या किया, उसमें खर्च क्या आया, कैसे सब चीज़ आप लोगों को एक वीडियो बना के दिया जाएगा ताकि आप लोग भी अगर चाहते हैं तो आप लोग भी उसके ऊपर काम कर सकते हैं। चलिए अब और एक चीज़ दिखाता हूँ, पत्ते जलने का और भी एक रीज़न क्या है। ये देखिए, छोटा सा एक रीज़न है और हम कभी ये चीज़ कई बार ऐसा होता है समझ में नहीं आता। ये देखिए, कुछ रूट्स देखिए सॉइल के ऊपर है। दोपहर में जिस टाइम धूप तेज होता है, हाई टेम्परेचर होता है, तो ये जो रूट्स है, ये रूट्स का ये रूट्स का जो भी सिक्रेशन होंगे, ये सिक्रेशन प्लांट जहाँ पर भेजते हैं, पानी जहाँ पर भेजते हैं, उस जगह पर भी मॉइस्चर ख़त्म होता है और ड्राई होता है। तो क्या करना है, हमको ऐसा कंडीशन में नहीं छोड़ना है, ये रूट नहीं देखना चाहिए, हमको रूट ढक देना है। तो हम क्या करेंगे, हल्का सा मल्चिंग कर देंगे। देखिए मल्चिंग के लिए मैंने क्या लिया है, कुछ कंपोस्ट, कुछ रेत, कंस्ट्रक्शन में रखने वाला रेत और कुछ Neem Khali इसमें हमने लिए हैं। देखिए, और इसको क्या करेंगे, फैला देंगे ऐसा करके। अभी हमने ऊपर सॉइल नहीं लिए, देखिए क्यों, मैं हमेशा ही सॉइल कम से कम यूज करता हूँ। आप लोगों को पता है फिफ्टी परसेंट रेत रहता है, बालू, इट मीन्स सैंड रहता है। तो हमने किया कि अभी हमने फिफ्टी परसेंट के हिसाब से सॉइल तैयार नहीं किया, हमने सिर्फ कुछ कंपोस्ट मिला लिए हैं और कुछ Neem Khali और कुछ रेत मिक्स करके देखिए ये हमने एक लेयर तैयार कर दिया। और इसके बाद हम fertilizer भी देंगे और आप लोगों को शेयर करेंगे और इसके बाद हम पानी डाल देंगे। तो क्या होगा, ये जो रूट्स है, रूट्स अभी और ऊपर नहीं आएगा, ऊपर नहीं आएंगे तो अच्छा रिजल्ट रहेगा, हमारी फ्लावर प्लांट की लीफ और ऐसा नहीं होंगे। इसके बाद भी होंगे तो हमको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा लीफ देख के आप एकदम से ओवर वाटरिंग ना करें। ओवर वाटरिंग करेंगे तो ये जो ब्रांचेस देख रहा है, ये ब्रांच में डाईबैक आना स्टार्ट होगा और जैसे ही डाईबैक आएंगे आपकी फ्लावर प्लांट मर सकता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। कुछ टिप्स और मैं शेयर कर देता हूँ।
इंसेक्टिसाइड आपको स्प्रे करना है। देखिए ये फ्लावर प्लांट में अभी भी फ्लावर खिलेंगे, ये देखिए बर्ड्स है, ये देखिए यहाँ पर बर्ड्स आएंगे, यहाँ पर बर्ड्स है, तो इसमें फ्लावर तो खिलते ही रहेंगे। इसका आईडी है अब्रा का डबरा। अच्छा प्लांट है, काफ़ी बड़े प्लांट है, मैच्योर प्लांट है और बरसात के टाइम में इसका ग्रोथ और भी ज़्यादा होगा। कंटिन्यू आप लोगों को मैं शेयर करते ही रहता हूँ। अभी कॉन्फिडोर वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के हफ्ते में एक बार ज़रूर स्प्रे करना है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। आपके पास रिडोमिल गोल्ड होगा फंजीसाइड में, आप 10 से लेके 15 दिन अंतर से स्प्रे करें, 2 ग्राम एक लीटर पानी में, इससे ज़्यादा ना करें। पीजीआर आप जरूर स्प्रे करें। पीजीआर में क्या स्प्रे करेंगे? मीराकुलान मान लीजिए आज स्प्रे करेंगे, अगले हफ्ता सुपर सोनाटा, डोज होगा one M L per litre water. Multiple micronutrient flower plant को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप अगर मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट अगर स्प्रे नहीं करेंगे तब आपको अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट देगा। आपके पास अगर Rexolin Cxk है तो आप वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट देगा। देखिए जो fertilizer है, आप लोगों को मैं fertilizer भी बता देता हूँ। और हल्का सा मल्चिंग किए है, ये एक्चुअली मल्चिंग नहीं है, सॉयल मैंने मैनेजमेंट कर दिया सॉयल का। तो अब मैं क्या करूँगा, कुछ fertilizer ऊपर से दे देते हैं और इसके ऊपर हम पानी डाल देते हैं। आप लोगों को बहुत अच्छा से पता है ये जो fertilizer है Green Garden की special rose mix fertilizer NPK one is to two is to two, ये Green Garden ने डेवलप किया है और यही fertilizer हम rose flower plant को देते हैं। मैं सॉइल मीडिया में एक दिन छोड़ के देते हैं, आप अगर एक दिन छोड़ के नहीं दे सकते आप दो दिन छोड़ के तीन दिन छोड़ के दीजिए, तब भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आज मैंने चम्मच लिए हैं दो ग्राम का, लेकिन इसका आधा ग्रा-, आधा चम्मच देंगे। इट मीन्स एक ग्राम करके हम fertilizer देते हैं, इससे ज़्यादा नहीं देते, ये ध्यान रखिएगा। ये एक ग्राम हो गया, आधा लिए है हमने। देखिए एक ग्राम fertilizer हम क्या करते हैं, ऐसे करके हम बिखेर देते हैं, चारों साइड में बिखेर देते हैं। अगर रेनी सीजन होगा और अगर विंटर सीजन होगा उस टाइम हम दो ग्राम करके देते हैं, लेकिन अभी डोज कम करते हैं और fertilizer एक दिन अंतर से देते हैं सॉइल मीडिया में, सिंडर मीडिया में डेली देते हैं। ऐसे करके हम fertilizer देते हैं। अच्छा, ये जो fertilizer है, ये fertilizer आज हमने दिए हैं, हम पूरा प्रोसेस आप लोगों को बता देते हैं। आज N P K one is to two is to two दिए हैं। अगले दिन आप मान लीजिए ह्यूमिक एसिड दे दीजिए, उसके दूसरे दिन आप देंगे Npk तेरह चालीस तेरह, एक ग्राम। तो एक दिन आज दिया NPK one is to two is to two, next day humic acid, तीसरे दिन दिया Npk तेरह चालीस तेरह, तीन दिन हो गया। चौथे दिन देंगे आप Acidic water, चार दिन हो गया। इसके बाद फिर एक दिन अंतर से आपको देना है NPK one is to two is to two. ऐसे करके आप fertilizer दीजिए। तीन बार चार बार हफ्ते में आपका fertilizer हो सकता है। कैसे? जिस दिन हम Acidic water देंगे उस दिन कोई fertilizer नहीं देंगे, उसके दूसरे दिन ह्यूमिक एसिड, उसके दूसरे दिन आप Npk दीजिए, फिर एक दिन अंतर से Npk दीजिए, ऐसा करके दीजिए। तेरह चालीस तेरह हफ्ते में एक बार आएगा, ह्यूमिक एसिड हफ्ते में एक बार आएगा और एक बार आएगा Acidic water. ये तीन चीज़ हफ्ते में एक एक बार ही आएगा। बाकी जो टाइम बचेंगे वो टाइम में आप NPK one is to two is to two use करें, आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद भी कोई क्वेरी है दोस्तों आप लोग कमेंट्स जरूर कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। अब मैं पानी डाल दूंगा, अभी तो मेरे पास आधा लीटर पानी है और भी पानी लेकर आएंगे, अभी डाल देते हैं पानी। फुल्ली वाटरिंग करेंगे, देखिए इसमें कम वाटरिंग नहीं करेंगे, इतना पानी डालेंगे कि हमारे पॉट की ड्रेनेज होल से पानी पासेस हो जाए, इतना पानी हमको डालना है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को मेरा video पसंद आया, और अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.